हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? तो बड़ी खुशखबरी मैं आपको देने वाला हूँ। मेरे पीछे cbse का वेबसाइट का इंटरफेस आप देख पा रहे होंगे और ख़बर तो आपको मिल भी गई होगी, क्योंकि इसका जो हमारा सेशन है उसका शीर्षक यानी कि टाइटल भी लिखा हुआ है। cbse ने बहुत वेट के बाद सिलेबस लॉन्च कर दिया है अपना। और मुझे तो cbse के सिलेबस से एक बात याद आती है कि बहुत देर से दर पे आंखें लगी थी, हुजूर आते आते बहुत देर कर दी, हुजूर आते आते बहुत देर कर दी। सिलेबस लेट आया, हालांकि आ गया, तो मैं कुछ मुख्य मुख्य बातें आपको बताऊंगा सिलेबस के बारे में। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइव सेशन है 15 मिनट 20 मिनट का। मैं पूरा सिलेबस आपको बताने की कोशिश करूंगा, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो cbse ने यहाँ पर लिए हैं। जो बच्चे आ चुके हैं वो अपनी अटेंडेंस लगा दीजिए ताकि मैं आपका नाम शाउट कर पाऊँ। और आपको अटेंडेंस लगाने का तरीका पता ही होगा, आपको सिर्फ लाइक करना है इस सेशन को, और जैसे ही आप सेशन को लाइक कर देते हो तो आपको आपकी अटेंडेंस लग जाएगी, और आपकी अटेंडेंस लगते ही मैं आपका नाम शाउट करूंगा बीच बीच में। लेकिन मुझे आपका सिलेबस भी बताना है, तो सब बच्चे फटाफट आ जाइए लाइव। प्रिया, किस किस बच्चे ने लाइक कर दिया है? लाइक और शेयर दोनों करना है। शेयर ही शेयर करता है, शेयर ही शेयर करता है, ठीक है। फटाफट लाइक करिए, fast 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 like कर दीजिए। गुड इवनिंग यदुवंश, Yaduvandan, love from West Bengal कौन दे रहा है? आंचल, अभी व्लॉग्स, मिस्टर शुभू। अब जो बच्चे ट्वेल्थ में आए हैं और टेंथ में आए हैं, इलेवेंथ में आए हैं, उनका सिलेबस cbse ने लॉन्च कर दिया है। This syllabus is for nine, tenth, eleventh, twelfth. मुख्य वेबसाइट पर जाओगे तो कुछ नहीं मिलेगा आपको। ये देखिए मुख्य वेबसाइट पर, मुख्य वेबसाइट थोड़ा झटके से खुलती है, एक साथ नहीं खुलती, तो यहाँ पर आप जाते हो तो कुछ नहीं मिलता। Circular regarding IPS for payment term first examination expenditure, ये सब चीज़ें हमारे काम की नहीं है और हम रीएड्रेसल मैकेनिज्म हमारे काम का था। तो यहाँ पर जो है कुछ भी सूचना नहीं है, इसको बंद कर देता हूँ पेज को मैं। अगर हम मुख्य वेबसाइट से हटके Unacademy का पेज, अगर आपने Unacademy ऐप डाउनलोड ना करी हो तो कर लो भाई, है ना। Unacademy पर मुझे फॉलो भी कर लेना, डाउनलोड करके ऐप को डाउनलोड करके मुझे फॉलो भी कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप, आप मुझसे पूछोगे भैया हमें पीडीएफ कहाँ से मिलेगा। Hello team, please send the PDF to टेली और कम्युनिटी पे भेज दो। मैं Unacademy के अपने कम्युनिटी पर सारा syllabus भेज रहा हूँ पीडीएफ, तो वहाँ से आप मुझे फॉलो करके डाउनलोड भी कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको बताता हूँ syllabus कहाँ से मिलेगा आपको। शैक्षणिक वेबसाइट पर जाइए जहाँ मोदी जी का फोटो लगा हुआ है, परीक्षा पे चर्चा का लिंक भी है। ये देखिए ये क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले secondary and senior school curriculum 2022-23, इस साल जो बच्चे आए हैं ये उनके लिए है। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, जो बच्चे इस साल आए हैं ये उनके लिए है प्यारे बच्चों, ये आपके लिए नहीं है। जो इस साल 12वीं के बच्चे हैं उनका तो हो चुका जो होना था। ये किसके लिए है? ये उन बच्चों के लिए है जो अब 10वीं में आए हैं, 12वीं में आए हैं, 11वीं में आए हैं, 9th में आए हैं। तो सारे बच्चे इसको शेयर कर दीजिए। सेशन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, देखिए क्लिक कर देता हूँ यहाँ पर। ओ हो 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 हो, ये क्या लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है प्यारे बच्चों, देख लीजिए आप। कौन बच्चा सुनाएगा पढ़कर? इस, इसकी डेट क्या है बताओ? What is the date of this notice from CBSE? इस बार टर्म 1 term 2 होगा या नहीं होगा? क्या इस बार syllabus रिड्यूस हुआ है? क्या पेपर टफ आएगा? पेपर कहाँ से आएगा? syllabus कितना है? ये सारी बातें इस लाइव में आपको पता चलने वाली। जल्दबाजी करने वाले बच्चे बाद में देख लेना। 21 अप्रैल को है। राम राम भाई, राम राम। शिवम कुमार, ये देखिए, all heads of institution affiliated to CBSE, 21 अप्रैल का है। सर्कुलर नंबर है 48/2022। CBSE annually provides curriculum for class 9 to 12 containing academic content, syllabus for examination with learning outcomes, pedagogical, practicals and assessment guideline. तो मतलब ये कह रहे हैं कि CBSE हर साल जो है आ, हम syllabus देते हैं, तो इस साल भी हम syllabus दे रहे हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है सेशन को लाइक कर दें। और मेरी सबसे प्रार्थना है, हर हर महादेव अभी व्लॉग्स, जो भी बच्चा इस सेशन को लाइक कर रहा है उसके बहुत अच्छे नंबर आएंगे। Considering the feedback of stakeholders, ये सब बातें दे रखी। यहाँ पर syllabus का लिंक है। और it is important that school ensure curriculum transaction as per the direction given in the initial pages of the curriculum document. ये सब स्कूलों के लिए है। Before making annual pedagogical plan to ensure curriculum transaction for optimal learning, मतलब स्कूल वाले syllabus को फॉलो करें ताकि बच्चों को इसका बहुत फ़ायदा मिले, लर्निंग ज़्यादा ऑप्टिमम हो। Sample पे question paper with detail design of the question paper will be made available on CBSE website in due course of time. जल्द ही आपके सैम्पल पेपर भी आपको दिए जाएंगे।
जल्द ही आपके सैंपल पेपर भी आ जाएंगे। अब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पर क्या दिख रहा है आपको, देखो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो दो चीज़ें दिखाई देती हैं। नंबर वन, पहली चीज़ क्या दिखाई देती है? पहली चीज़ दिखाई देती है बच्चों सेकेंडरी करिकुलम नाइन्थ टेंथ और सेकेंडरी करिकुलम इलेवन ट्वेल्थ। तो दोनों क्लास का नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ का syllabus आपको यहाँ पर मिल चुका है। नाइन टेंथ दोनों क्लास का syllabus आपके लिए आ चुका है और इस syllabus को आप मेरे साथ साथ देखते रहिए, ठीक है। क्या डिलीट हुआ है, क्या डिलीट नहीं हुआ है, और पेपर के syllabus क्या है, कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं, और फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म होगा या नहीं, ये सारी डिटेल मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ। सब बच्चे चेक कर लीजिए। नाइन्थ और टेंथ की अगर बात करते हैं, देखो नाइन्थ टेंथ में आपको इनिशियल पेज दे रखे हैं, इनको पढ़ना है। Languages, main subject, group A, other academic elective subject of internal assessment, senior secondary curriculum eleven twelfth. तो नाइन टेंथ का syllabus भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। हालांकि मैं एक्सप्लेन करूँगा इलेवन ट्वेल्थ का syllabus. इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं मेन सब्जेक्ट क्या क्या हैं, मैथमेटिक्स, साइंस, सोशल साइंस। अगर कोई बच्चा नाइन टेंथ का यहाँ पर हो तो वो बच्चा एक बार कमेंट कर दीजिए। अगर आप नाइन टेंथ के बच्चे हो तो आप एक बार कमेंट कर दीजिए और अपनी अपनी क्लास कमेंट कर दीजिए एक बार। Comment your class, comment your class सब बच्चे, please comment your class, please comment your class. और जिस बात का डर था वही हुई, इस बार टर्म फर्स्ट term 2 नहीं होंगे, याद रखिए। इस बार टर्म वन term 2 नहीं होंगे। इस बार सीधा आपका दसवीं के बच्चे भी हैं यहाँ पर, दसवीं के लिए मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस मेन सब्जेक्ट रहेंगे, इनको मेन सब्जेक्ट माना जाएगा। तो बारहवीं के बच्चे ज़्यादा हैं, इलेवेंथ के बच्चे भी हैं, तो दसवीं का syllabus मैं डिस्कस नहीं करूँगा। अब मैं ट्वेल्थ का syllabus डिस्कस करूँगा और इलेवेंथ का syllabus डिस्कस करूँगा, क्योंकि हमारा चैनल इलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए है। तो इलेवेंथ ट्वेल्थ का syllabus मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ। तो वन बाय वन सारे बच्चे अपनी अपनी क्लास कमेंट कर दीजिए फटाफट, और लाइक भी कर देना। अब हम जाते हैं वापस और मैं आपको दिखाता हूँ कि जो syllabus है, देखिए यहाँ पर हमने क्लिक किया था, यहाँ से हमें syllabus मिल गया इलेवेंथ ट्वेल्थ का। पहले कौन सी क्लास का syllabus बताऊँ, इलेवेंथ का ट्वेल्थ का, ये बता दीजिए। इनिशियल पेजेस में लिखा हुआ है कि क्या-क्या syllabus में खास बात क्या है। तो जहाँ तक मैं पढ़ पा रहा हूँ syllabus में कुछ भी डिलीट नहीं किया गया। ये है पीडीएफ syllabus का, जो मैं आपको अपने कम्युनिटी पर दूंगा। जिन बच्चों को पीडीएफ चाहिए वो मुझे Unacademy ऐप पर फॉलो करके वहाँ से मेरी कम्युनिटी से syllabus देख सकते हैं। मैं ट्वेल्थ को पहले डिस्कस करूँगा, ट्वेल्थ के बच्चे ज़्यादा हैं यहाँ पर, देख लीजिए।
Senior school curriculum eleven twelfth, ये सारा यहाँ पर लिखा हुआ है। ये एक बुक है बेसिकली जो स्कूलों को दी जाएगी, बट यहाँ पर हम पीडीएफ देख रहे हैं इसका, किस किस ने बनाया है ये। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में लिखा हुआ है, सारी हमारे कर्तव्य क्या हैं, है ना, हमारे अधिकार क्या हैं, वो सब यहाँ पर जो एक होती है चीज़ें ज़रूरी वो आपके लिए लिखी हुई हैं। तो लैंग्वेज हैं, इलेक्टिव्स हैं, skill subject, general studies, health and physical education, work experience. Elective area में लैंग्वेज आती है humanities and social science, science, science में biology, chemistry, physics, mathematics, business and commerce, skill activities, visual performing and creative arts, ये सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे। अब देख लीजिए आप, ये पूरा दे रखा है कौन कौन से सब्जेक्ट, पीडालॉजिकल लीडरशिप, ये सारी बातें यहाँ पर दे रखी हैं, इसको आप पढ़ लेना आराम से, पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा। ये हमारे syllabus का मेन पार्ट नहीं है। अब हम आते हैं मेन पार्ट के ऊपर। Initial page, introduction to senior secondary curriculum. Language में क्या क्या आती हैं? Arabic, Assamese, Bengali, Bhutia, Bodo, French, German, Gujarati, Hindi core, Hindi elective. तो जो आपके पास लैंग्वेज हो, जो लैंग्वेज आपके पास है वो आप एक बार कमेंट कर दीजिए। आपने कौन सी लैंग्वेज ले रखी है वो लैंग्वेज एक बार आप कमेंट करोगे फटाफट। सारे बच्चे जो लैंग्वेज आपके पास है वो आप कमेंट कर दीजिए, ताकि मैं आपको आपकी लैंग्वेज के हिसाब से बता सकूं कि आपके पास कौन सी लैंग्वेज है। Bodo, French, German, Gujarati, Hindi core, Hindi elective, English core, English elective, Japanese, Kannada, Kannada, Kashmir, Kokborok, Lepcha, Limbo, Malayalam, Manipuri, Marathi, Mizo, Nepali, Odia, Persian, Russian, Sanskrit core, Sanskrit elective, Sindhi, Spanish, Tamil, Tangkhul, Telugu AP, Telugu Telangana, Andhra Pradesh की तेलुगु अलग है, तेलंगाना की अलग है, Tibetan, Urdu core, Urdu elective, इन लैंग्वेजेस में से आप सिलेक्ट कर सकते हो। यश शिहाक की लैंग्वेज है बोडो, बोडो लैंग्वेज काफ़ी बच्चों के पास है। हिंदी सबसे ज़्यादा हिंदी इंग्लिश है। जो लैंग्वेज आपके पास है वो आप एक बार कमेंट कर दीजिए तो मुझे अच्छा लगेगा थोड़ा सा। अपनी लैंग्वेज कमेंट कर दीजिए आप, मैं आपका नाम शाउट करूंगा आपकी लैंग्वेज के साथ। इंग्लिश किस किस के पास है, हिंदी, इंग्लिश। जिया खान, इतनी तो इंडिया में लैंग्वेज भी नहीं बेटा, इंडिया में बहुत सारी लैंग्वेज हैं। India is a group of different languages. अब हम आते हैं एकेडमिक इलेक्टिव्स। ये आपके टोटल सब्जेक्ट हैं एकेडमिक इलेक्टिव्स। तो आपको कौन सा सब्जेक्ट है वो कमेंट करना है, मैं आपका नाम शाउट करूंगा आपके सब्जेक्ट के साथ। Accountancy, biology, biotechnology, business studies, BST बोलते हैं इसको, BST, chemistry, Karnataka, Carnatic vocal, Carnatic melodic, computer science, economics, engineering graphics, entrepreneurship, Hindustani melodic, geography, dance, dance, fine arts, Hindustani percussion, Hindustani vocal, history, home science. क्या सब्जेक्ट हैं आपके जरूर बताइएगा। कामना यादव का बायोलॉजी है, सोनाली का बायोलॉजी है, वंदना वरुण का biology, Jenny Anurag English core, Aditi Arora biology, Kishore Soni biology. क्या बात है, क्या बात है। कितने बच्चों को पीडीएफ चाहिए ये वाला कमेंट कर दीजिए एक बार। कितने बच्चों को ये वाला पीडीएफ चाहिए वो बच्चे फटाफट कमेंट कर दो, भैया हमें पीडीएफ चाहिए ये वाला। और कितने बच्चों को पता है कि पीडीएफ कहाँ से मिलेगा आपका? ये पीडीएफ कहाँ से मिलेगा? ये पीडीएफ मिलेगा आपको Unacademy लर्निंग ऐप पर मुझे फॉलो करने के बाद। Unacademy लर्निंग ऐप पर मुझे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर एक कम्युनिटी है मेरी, वहाँ पर मैं अपलोड कर रहा हूँ इसको। सब बच्चों को पीडीएफ मिलेगा। आप कहीं से पीडीएफ मत डाउनलोड करना सिवाय मेरी कम्युनिटी टैब के, वहीं पर आपको असली पीडीएफ मिल जाएगा। और भी सब्जेक्ट हैं हमारे पास, ये देखिए physics यहाँ पर है, Hindustani, informatics practice, legal studies, history, home science, mathematics, physics, physical education, NCC, applied mathematics, political science, psychology, sociology. Resources क्या क्या हैं, कहाँ से आप बुक डाउनलोड कर सकते हो? CBSE ने दो बुक डाउनलोड करने को दिए हैं। कंप्यूटर साइंस की बुक इलेवन ट्वेल्थ की आप डाउनलोड कर सकते हो। ये पीडीएफ भी मैं आपको भेजने वाला हूँ। इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस की भी इलेवन ट्वेल्थ की दोनों बुक आपको डाउनलोड के लिए मिल रही हैं। कितने बच्चों को चाहिए ये वाली बुक? लाइक कर दीजिए फटाफट। Dark cobra, Archit Gupta, sir syllabus तीस परसेंट रिड्यूस हुआ है, मैंने मैथ का syllabus देख के। देखो कोई भी syllabus रिडक्शन नहीं हुआ है, कुछ लिखा हुआ नहीं कहीं भी, syllabus रिडक्शन नहीं हुआ है बच्चों। और पेपर भी आपका एक ही बार होगा, मैं दिखा देता हूँ आपको, मेरे पास इन्फॉर्मेशन है इस बात की भी। पेपर सिर्फ एक बार हो रहा है, पेपर को CBSE ने दो बार नहीं करा इस बार। जहाँ तक मुझे लग रहा है पेपर एक बार होगा, जहाँ तक क्या लग रहा है क्योंकि सत्तर नंबर का पेपर दिया है। मैं आपको दिखा देता हूँ पूरा पेपर, मैं आपको पूरा पेपर दिखा देता हूँ एक बार, रुक जाइए, जो CBSE ने पेपर दिया है, ठीक है। अब देखिए आपको दिखाते हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर आप देख सकते हैं। एडिशनल सब्जेक्ट कौन कौन से हैं आपके, वो भी आप कमेंट कर दीजिए जो आपके पास एडिशनल सब्जेक्ट हैं। ये देखिए, English elective, English core, Hindi elective, Hindi core, Urdu elective, Urdu core, ये सारे सब्जेक्ट एक साथ CBSE ने यहाँ पर दे दिए हैं। और syllabus रिडक्शन की कोई बात मुझे तो नहीं दिख रही है, हो सकता है बाद में CBSE कोई क्लैरिफिकेशन दे। फिलहाल तो बच्चों आपका syllabus रिडक्शन की कोई सूचना यहाँ पर नहीं है। तो ये सारी खबर मैं आपको लगातार दे रहा हूँ। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे। ये देखो, सब्जेक्ट ऑफ इंटरनल असेसमेंट, किस किस सब्जेक्ट में इंटरनल असेसमेंट होगा? Health and physical education, work experience, general studies, ये हो गया। अब physics का syllabus दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार। बताओ किस किस सब्जेक्ट का syllabus एक्सप्लेन करूं, किस किस सब्जेक्ट का syllabus एक्सप्लेन करूं, ये बता दीजिए मुझे एक बार।
किस किस सब्जेक्ट का syllabus एक्सप्लेन करवाना चाहते हो कमेंट कर दीजिए। सबसे पहले मैं physics का करूंगा क्योंकि physics मेरा सब्जेक्ट है। जिस सब्जेक्ट का आप करवाना चाहते हो वो आप कमेंट कर दीजिए एक बार, मैं वही कर दूंगा सबसे ज़्यादा। जिसका करवाना चाहते हो बता दीजिए मुझे, किस किस सब्जेक्ट का करवाना चाहते हो कमेंट कर दीजिए फटाफट। जिस भी सब्जेक्ट का आप कहोगे उसी का कर दूंगा मैं। Physics, पीसीएम, पीसीबी, ओ हो हो हो, very good very good very good. चलो ठीक है, देखते हैं अभी। ये लो physics का देखो, कहीं भी नहीं लिखा हुआ है syllabus रिडक्शन का। देख लो syllabus रिडक्शन के बारे में कहीं नहीं लिखा हुआ है बच्चों। Syllabus रिडक्शन की बात कहीं भी नहीं लिखी हुई है प्यारे बच्चों। Syllabus रिडक्शन की बात कहीं नहीं लिखी गई है, देख लीजिए आप चाहे तो। हुई है प्यारे बच्चों, देख रहे हो, देख रहे हो, syllabus रिडक्शन की बात कहीं नहीं है, देख सकते हो आप लोग। ये देखो syllabus इलेवेंथ का देख लो पहले। Physical world and measurement, unit first, unit second और यूनिट थर्ड मिलाकर तेईस नंबर बन रहे हैं आपके। Unit first, unit second, unit third मिलाकर कितने नंबर बन रहे हैं? ट्वेंटी थ्री। तो जब आप unit first, unit second, unit third पढ़ लेते हो तो ट्वेंटी थ्री नंबर बन जाते हैं। Motion of system of particles and rigid body, rotational motion, unit four, unit five मिलाकर और ग्रेविटेशन मिलाकर सत्रह नंबर। और आप देख सकते हो पूरा पेपर सत्तर नंबर का दे रखा है। ये देखो कितने नंबर का दे रखा है पूरा पेपर, सत्तर नंबर का। इसका क्या मतलब है? सत्तर नंबर का पेपर देने का मतलब क्या है कि एक ही पेपर होगा आपका, एक ही पेपर होगा, एक ही बार फाइनल पेपर होगा। टर्म फर्स्ट term 2 नहीं होंगे इस बार, साफ पता चल रहा है। No term, no term first, no term first and two. इस बार टर्म फर्स्ट term 2 नहीं होगा। तो ये syllabus, ये फैसला आपको कैसा लगा? क्या आपको ये फैसला पसंद आया टर्म फर्स्ट term 2 का? आपको सही लगा टर्म फर्स्ट term 2 का फैसला या नहीं लगा? क्या आप चाहते थे कि ऐसा हो या आपको बुरा लगा? ये आप कमेंट करिएगा। और ये देखिए यहाँ तक फर्स्ट बुक खत्म हो गई आपकी, यहाँ तक फर्स्ट बुक खत्म हो गई। फर्स्ट बुक के कितने नंबर हुए? सत्रह और तेईस, तीस नंबर हो गए। फर्स्ट बुक तीस नंबर की दे रखी है, देख लीजिए आप, फर्स्ट बुक तीस नंबर की दे रखी है। बड़ी बात बता रहा हूँ मैं आपको, यानी कि सत्तर में से फर्स्ट बुक के तीस नंबर हैं और फिर सत्तर में से सेकंड बुक के कितने नंबर होंगे? चालीस। ये बहुत बड़ी बात है, ये बात बहुत बड़ी है कि फर्स्ट बुक physics की जो है वो बच्चों 30 नंबर की दी है और आपने अभी तक भी लाइक नहीं किया। मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ, दिल से बुरा लगता है जब आप लोग लाइक नहीं करते हो। ये बात यहाँ पर बहुत बड़ी है। सेकंड बुक 40 नंबर की, भाई नोट कर लो इस बात को सब बच्चे, इस बात को नोट कर लीजिए। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, फर्स्ट बुक 30 नंबर की, सेकंड बुक 40 नंबर की, ट्वेल्थ का भी देखते हैं ऐसा ही है क्या। तो यहाँ पर कुछ भी डिलीट नहीं हुआ, सारा पूरा 70 नंबर का देख लो, 160 क्लास में 70 नंबर। अब आपको मुझे बताना है 160 क्लास, 160 क्लास में 70 मार्क्स, क्या आपका स्कूल 160 क्लास लेगा या नहीं, ये आप देखना। cbse ने कहा है पूरा syllabus करवाने के लिए कम से कम 160 पीरियड पढ़ाना चाहिए, 160 पीरियड पढ़ाना चाहिए पूरी syllabus करवाने के लिए। अब आपको देखना है कि आपका स्कूल 160 पीरियड पढ़ाता है या नहीं पढ़ाता है। Syllabus रिड्यूस नहीं हुआ अंकुर चौधरी, ये आप देख सकते हैं। कई बार syllabus बहुत जल्दी से करवाया जाता है, कई बार धीरे धीरे करवाया जाता है, ये आपको देखना। अब हम चलते हैं ट्वेल्थ की तरफ। ये syllabus देख लो, पूरा syllabus है, कहीं पर कोई भी syllabus रिडक्शन नहीं हुआ है। No syllabus is reduced, syllabus reduction, syllabus reduction not found, syllabus reduction not found, syllabus reduction नहीं मिला हमें कुछ भी, हमें नहीं पता चल रहा है syllabus रिडक्शन हुआ है नहीं, ठीक है। तो ये फिजिकल वर्ल्ड चैप्टर पूरा दे रखा है, काइनेमेटिक्स में कुछ नहीं छोड़ रखा है। देखो frame of reference, motion in straight line, elementary concept, uniform accelerated motion, velocity time graph, relation for uniformly accelerated motion, graphical treatment, motion in a plane. मुझे तो लग नहीं रहा कुछ छोड़ा है भाई। प्री बोर्ड तो होंगे बच्चों, नंदन शर्मा, नंदनी शर्मा, प्री बोर्ड तो होंगे बेटा, प्री बोर्ड तो स्कूल लेता है, उसके नंबर नहीं कटते हैं। अर्चित गुप्ता बेटा इसमें लिखा हुआ नहीं है, हो सकता है हुआ हो। वर्क एनर्जी पावर पूरा दे रखा है, देखो motion, potential energy, motion, elastic सब दे रखा है। Motion of system of particles ये भी पूरा दे रखा है। ग्रेविटेशन में एक minute, Kepler law, planetary motion, universal law of gravitation, Kepler law भी दे दिया इस बार तो। Gravity, gravitation potential, satellite, satellite भी दे रखे हैं, सब दे रखा है यार। इससे पता चलेगा। प्रॉपर्टीज ऑफ बल्क मैटर में elasticity, stress, strain, Hooke's law, Young modulus सब दे रखा है, सब दे रखा है बच्चों। फ्लूइड्स में सरफेस एनर्जी सब दे दिया भाई, कुछ नहीं छोड़ा, मुझे नहीं लग रहा। अब डॉपलर इफेक्ट हुआ तो समझ लो सारा syllabus दिया है। डॉपलर इफेक्ट चेक कर लेते हैं एक minute. Wave motion transfer, longitudinal speed of transfer, displacement, radiation, principle, superposition, wave, standing wave. हाँ डॉपलर इफेक्ट तो नहीं है, वेव वेव्स दे दिए, डॉपलर इफेक्ट नहीं है, इसका मतलब syllabus कम हुआ है कहीं ना कहीं। बच्चों लग रहा है मुझे syllabus थोड़ा थोड़ा छोड़ रखा है। डॉपलर इफेक्ट इलेवेंथ का नहीं दिया है। वर्क डन इन कंजप्शन ठीक है।
कुछ syllabus कटा हुआ है शायद। इवैल्यूएशन स्कीम में प्रैक्टिकल में देखिए दो एक्सपेरिमेंट करने पड़ेंगे आपको इस सेक्शन से। प्रैक्टिकल रिकॉर्ड पाँच नंबर का है, वन एक्टिविटी तीन नंबर की है, इन्वेस्टिगेटिव प्रोजेक्ट तीन नंबर का है और वाइवा पाँच नंबर की है। आपके स्कूल में कितने प्रैक्टिकल हुए हैं अब तक? सब्जेक्टिव पेपर होगा। आपके स्कूल में कितने प्रैक्टिकल हुए हैं इलेवेंथ के बता दो। अब मैं ट्वेल्थ पे जा रहा हूँ सीधा। ये प्रैक्टिकल हैं आपके, लिस्ट पूरी मैं दे रहा हूँ आपको। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए पूरी भेज रहा हूँ मैं आपको, मेरे Unacademy के कम्युनिटी टैब से आप डाउनलोड कर सकते हो। ये आगे हम physics पर देख लो, physics का syllabus देख लीजिए सब बच्चे। इलेक्ट्रोस्टैटिक और करंट इलेक्ट्रिसिटी मिलाकर सोलह नंबर दे रहे हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और करंट इलेक्ट्रिसिटी मिलाकर सोलह नंबर आ रहे हैं आप। ये देखो सोलह नंबर, पहले तीन चैप्टर सोलह नंबर के हैं। फर्स्ट थ्री चैप्टर्स सोलह मार्क्स। पहले तीन चैप्टर कितने के हैं? सोलह नंबर के हैं। Magnetic effect of current and magnetism, electromagnetic induction and alternating current, electromagnetic wave, यहां तक सत्रह नंबर, सोलह और सत्रह तेईस नंबर तो यही हो गए आपके, सॉरी छः सात तेरह तैंतीस नंबर, थर्टी थ्री नंबर तो आप अगर सिर्फ एसी तक पढ़ लोगे फर्स्ट बुक तक तो थर्टी थ्री नंबर हो जाएंगे आपके, यानी कि सेकंड बुक को दे रखे हैं थर्टी सेवन नंबर। इलेवेंथ में फर्स्ट बुक को दिए थे तीस नंबर, इसको दिए थर्टी थ्री नंबर। ये बड़ी बात है यहाँ पर, ये बहुत बड़ी बात है, ये आप नोट कर लीजिए। इलेवेंथ में फर्स्ट बुक तीस नंबर की है और ट्वेल्थ में फर्स्ट बुक थर्टी थ्री मार्क्स की। ये बहुत खतरनाक बात बता रहा हूँ मैं आपको, ये बात कोई नहीं बताएगा बच्चों, नोट कर लो इस बात को। सिंगल बोर्ड होगा बेटा, रजत जायसवाल, सिंगल बोर्ड होगा, बिल्कुल सही बोला आपने। यहाँ पर आप देख सकते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को सेकंड बुक में डाल दिया है क्योंकि यूनिट फोर यहाँ तक थर्टी थ्री नंबर हो गए, सेकंड पेपर में आएगी जहाँ तक है। ऑप्टिक्स, क्योंकि ऑप्टिक्स के साथ जोड़ दिया इसको, ऑप्टिक्स में रे ऑप्टिक्स वे ऑप्टिक्स मिलाकर और ईएम वेव, तीन चैप्टर अठारह नंबर के दे रखे हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। आगे देख लीजिए, पूरा बता देता हूँ syllabus. ये देखो सत्तर नंबर पूरे हो गए। अब ऑप्टिक्स के बाद ड्वेल नेचर और atom nuclei, atom nuclei dual nature बारह नंबर, और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में इस बार सिंपल सर्किट भी आ गए हैं, यानी कि syllabus जो रिड्यूस हुआ था वापस आ गया है आपका। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में सिंपल सर्किट वापस आ चुके हैं। तरुण बाई, हेलो तरुण बाई। तो यार ये बात थोड़ी सी यहाँ पर खतरनाक लग रही है मुझे कि जो टॉपिक डिलीट किए गए थे वो वापस दे दिए हैं, ये खतरनाक हो गया। सेमीकंडक्टर चैप्टर में जो टफ चीज़ें थी वो डिलीट है इस साल, लेकिन अगले साल के जो बच्चे होंगे दो हज़ार तेईस में जो बोर्ड का एग्जाम देंगे उनको सिंपल सर्किट्स भी पढ़ने पड़ेंगे, transistor as an amplifier, transistor as a switch, satellite वगैरह सब कुछ आ गया इसके अंदर।
और इस बार तो न्यूक्लियाई पूरा चैप्टर दे दिया है, पिछली बार न्यूक्लियाई में से डीके वगैरह हटा दिए थे सारे। तो यार बच्चों को इस बार पूरा पढ़ना पड़ेगा और जो इस साल के बच्चे हैं उनको लोड ज़्यादा पड़ेगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि Unacademy का वन ईयर का Subscription ले लीजिए ATC10 code use करके। कौन सा कोड यूज़ करोगे? ATC10 code लगाकर वन ईयर का Subscription ले लीजिए। सब बच्चे वन ईयर Subscription ले लो, वन ईयर Subscription ले लो। अब सीरियसली पढ़ना पड़ेगा, अब वैसे काम नहीं चलेगा मजाक मस्ती में, अब आपको सीरियसली पढ़ना पड़ेगा। अभी भी आप प्लस या आइकॉनिक Subscription ले लीजिए, एक ही बार पेपर होंगे, syllabus रिडक्शन हुआ नहीं है। हो सकता है किसी सब्जेक्ट में थोड़े बहुत टॉपिक हटाएं बाद में, फिलहाल तो मुझे physics में तो देखकर पूरा ही सब्जेक्ट लग रहा है, physics के हिसाब से बता सकता हूँ मैं, कुछ भी डिलीटेड मुझे लग नहीं रहा है, ज़्यादातर चीज़ें दे रखी हैं एडिसिटिस। ठीक है, ये देखो प्रैक्टिकल में यहाँ तक सत्तर नंबर पूरे हो गए। प्रैक्टिकल की बात करें ट्वेल्थ में, देखिए एक बात सुन लो सब बच्चे, ट्वेल्थ physics की, ट्वेल्थ physics की फर्स्ट बुक तैंतीस नंबर की है, thirty three marks, first book thirty three marks की है, और सेकंड बुक जो है वो थर्टी सेवन मार्क्स की है। तो यानी कि सेकंड बुक का ज़्यादा वेटेज है। तो टोटल हो गया आपके सात और तीन दस और सात, सत्तर नंबर हो गए आपके टोटल। न्यू क्लास तो शुरू हो गई आकाश यादव, अब आपको समझने पड़ेंगे कॉन्सेप्ट सारे, ठीक है। ये यहाँ पर मामला जो है खतरनाक हो चुका है, अब आपको समझना पड़ेगा इस चीज़ को कि बेटा पढ़ लो, अब सीरियसली पढ़ना पड़ेगा। इसलिए कह रहा हूँ Subscription ले लो एक साल का एटलीस्ट ATC10 code लगाकर, और पढ़ाई शुरू कर दो अपनी ज़बरदस्त तरीके से। अब तो पढ़ना पड़ेगा, अब तो पढ़ना पड़ेगा बच्चों प्यारे प्यारे, अब तो syllabus रिडक्शन भी नहीं हुआ है, अब तो हमें पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। Syllabus पूरा का पूरा दे दिया है CBSE ने, क्या हुआ, अब हमें मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। अभी एक इंफॉर्मेशन मेरे पास आई है बहुत बड़ी, वो इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। थोड़ा सा रिड्यूस हुआ है, थोड़ा थोड़ा syllabus रिड्यूस हुआ है, ज़्यादा नहीं हुआ है। अभी इन्फॉर्मेशन आई है मेरे पास। मैथ्स में थोड़ा रिड्यूस हुआ है, चैप्टर थ्री में कलर कोडिंग नहीं है, physics के चैप्टर थ्री में कलर कोडिंग नहीं मिली मुझे। एक मैं आपको बताऊं, इलेवेंथ में मुझे डॉपलर इफेक्ट भी नहीं मिला। ये बात नोट कर लीजिए, यहाँ पर लीजिए लीजिए। और ये बात भी नोट कर लीजिए कि इलेवेंथ की फर्स्ट बुक में तीस नंबर हैं और सेकंड बुक में थर्टी थ्री हैं, सेकंड बुक के चालीस हैं। class 12 में चैप्टर वन, क्या इलेवेंथ में चैप्टर वन फिजिकल वर्ल्ड नहीं है? हाँ वो तो क्लास इलेवेंथ physics में फिजिकल वर्ल्ड भी नहीं है बच्चों। ये पूरा एक बार यहाँ तरीके से लिख दीजिए, क्लास इलेवेंथ physics में फिजिकल वर्ल्ड चैप्टर भी हटा दिया है, ठीक है, और कलर कोडिंग भी नहीं है। जो जो बातें मुझे पता चल रही हैं बता रहा हूँ आपको, एकदम आया ना हमारे सामने। मैं आपको ओके, मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में बता दूंगा, एक अलग वीडियो बनाऊंगा छोटी सी मैं, जिससे आपको पता चलेगा क्या क्या रिड्यूस हुआ है आपका। कुछ syllabus रिड्यूस हुआ है, लेकिन ये बात अब क्लियर हो गई है कि पेपर आपका एक ही होगा, बस दो पेपर नहीं होंगे, term first term two, paper एक बार होगा अब, टर्म वन टर्म टू नहीं होंगे बेटा। अब ट्वेल्थ पे आते हैं, चलिए एक मिनट रुक जाइए। ट्वेल्थ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ये देखो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में सारे टॉपिक डाल रखे हैं भाई, सारे। Electric charge, conservation of charge, Coulomb's law, point charge, force between multiple charge, superposition principle, continuous charge distribution, electric field, electric field due to point charge, सब कुछ दे दिया। फ्लक्स, गॉस थ्योरम एप्लीकेशन, सब कुछ दे दिया। तो पहले चैप्टर में तो कुछ भी कट नहीं है, पूरा syllabus दे दिया पहले चैप्टर का। तो इलेवेंथ का भी स्टार्ट करेंगे थोड़े दिन बाद, अभी नहीं करेंगे बेटा। फिजिकल वर्ल्ड कट गया इलेवेंथ से, फिजिकल वर्ल्ड तो ना देते देते एक ही बात है। चैप्टर टू पे देखते हैं, electrostatic potential and capacitance, electric potential, potential difference और डायपोल, सब कुछ है, सब कुछ है। मुझे नहीं लग रहा है डेरिवेशन नहीं है, स्टोर्ड एनर्जी का डेरिवेशन काट दिया, energy stored in a capacitor का डेरिवेशन नहीं है, याद रख लीजिए इस बात को, energy stored in a capacitor का डेरिवेशन नहीं है। हाफ सी वी स्क्वायर, इसका बस फॉर्मूला याद रखना है और ये एग्जाम में आपके आ सकता है, इस पर न्यूमेरिकल आएगा, तो डेरिवेशन हटा दिया है इसका, energy stored in a capacitor का, ठीक है। ओके बच्चों, current electricity, electric current, flow of electric charge in a metallic conductor, drift velocity, mobility and their relation with electric current, Ohm's law, VI characteristic, electrical energy, power, electrical resistivity, conductivity, temperature, एक minute, internal Kirchhoff law, Wheatstone bridge भी दे दिया भैया, लेकिन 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 इसमें मुझे लग रहा है कन्वर्जन ऑफ चलो ठीक है। Magnet effect of electric current में moving charge, concept of Oersted experiment, Biot Savart law, सब कुछ, magnetism and matter, bar magnet, सब कुछ वापस आ चुका है जो हटाया था। डाया पैरा फेरो भी दे दिया, डाया पैरा फेरो भी दे दिया है, डाया पैरा फेरो भी दे दिया है। Electromagnetic induction and alternating current, electromagnetic induction में Faraday law, induced Lenz law, ठीक है सब कुछ। एसी में alternating current, peak RMS value, resonance, LCR circuit भी दे दिया, phasor only, resonance power in circuit, power factor, voltless current, AC generator, transfer सब दे दिया। वेव में सब कुछ भर रखा है, सारी वेव हैं। ऑप्टिक्स में, रे ऑप्टिक्स में, अरे बड़ा हो जाए भाई, रे ऑप्टिक्स की बात करते हैं। देखो रे ऑप्टिक्स और वे ऑप्टिक्स दो यहाँ पर खुले हुए हैं, दोनों को मैं थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहूँगा। एमसीक्यू पेपर नहीं होगा इस साल, सब्जेक्टिव पेपर होगा। Reflection of light, spherical mirrors, mirror formula, refraction of light, total internal reflection, optical fibre, refraction spherical surface, lens, lens formula, lens maker, lens maker, magnification, power of lens, combination of thin lens, contact, refraction of light, optical instrument, microscope, astronomical telescope सब दे दिया। वेव ऑप्टिक्स में वेव फ्रंट, हाइगेंस प्रिंसिपल सब कुछ है, नो डेरिवेशन। एक minute, Young double slit experiment and expression for fringe width, no derivation, final expression only. ओ हो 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 हो, वाई डी एस सी का डेरिवेशन हटा दिया है, लो मजा आ गया तुम्हारा। वाई डी एस सी का डेरिवेशन हटा दिया बच्चों, कुछ syllabus रिड्यूस हुआ है, वाई डी एस सी का डेरिवेशन भी हटा दिया है बच्चों, मजे आ गए आपके। वाई डी एस सी डेरिवेशन भी नहीं आएगा। Coherent sources and sustained interference of light, single slit, ये भी हटा दिया है आपको। अब आते हैं नेक्स्ट नंबर पर, dual nature of radiation and matter, chapter 11, dual nature of radiation matter, photo electric effect, Hertz and Lenard. भाई बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डिलीट हुई हैं बच्चों, कुछ कुछ डिलीट हुआ है बस, कुछ कुछ डिलीट हुआ है, ज़्यादा चीज़ें डिलीट नहीं हुई हैं, ये आप ध्यान दे लीजिए। कुछ चीज़ें डिलीट हुई हैं, ये बात सच है, पर ज़्यादातर चीज़ों को डिलीट नहीं किया गया है। एक दो चीज़ें हटा दी हैं। कलर कोडिंग नहीं आएगा, कलर कोडिंग को भी हटा दिया है। तो देखते हैं, एक मिनट, कलर कोडिंग को भी हटाया गया है। एटम चैप्टर में alpha particle scattering experiment, Rutherford model of atom, Bohr model of hydrogen atom, expression of radius, orbit velocity, energy of electron orbit, nuclei में composition of size of nucleus, mass energy radiation, mass detect, binding energy per nucleus, its variation with mass number दे दिया, दे दिया। Nuclear fission, nuclear fusion. Electronic devices में सबसे खतरनाक बात जो मुझे लग रही है ना इस बार, semiconductor diode IV characteristic forward, application of junction diode as a rectifier, ठीक है। एनर्जी बैंड हाँ नहीं है, सर्किट तो नहीं है इसमें। Devices and simple circuit, energy band in conductor, semiconductor insulator, P type, N type, P N junction, semiconductor diode characteristic, semiconductor diode as a rectifier तो दे रखा है, स्विच नहीं दे रखा है। चलो ठीक है, कुछ चीज़ें हटाई हैं। प्रैक्टिकल में देखते हैं, the record to be submitted by the student. Practical में आपको रिकॉर्ड बनाना पड़ेगा सब कुछ जो भी कटा हुआ है। दूसरे कोचिंग का यहाँ पर जो है प्रमोशन मत करिए, ये अच्छी बात नहीं है। और मैं आपको एक दो बातें और बताना इंपॉर्टेंट जो मुझे पता चली हैं अभी अभी, वो बातें भी सुन लीजिए आप सारे बच्चे। कुछ इंपॉर्टेंट बातें मुझे पता चली हैं syllabus के बारे में जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। देखो chapter syllabus change chapter class twelfth में energy stored in a capacitor formula आएगा, बस डेरिवेशन हट गया। Carbon resistor, colour code for carbon resistor, meter bridge, potentiometer, principle and application to measure potential difference and for comparing EMF two cells, measure of internal resistance of a cell, ये हटा दिया गया है, ये हटा दिया गया है, ठीक है। तो ये बड़ी चीज़ आपको यहाँ पर मिल गई है। काफ़ी चीज़ें हटाई हैं पर ज़्यादा बीस परसेंट syllabus कम हो गया है शायद। इवेल्यूशन स्कीम है, सात नंबर के दो प्रैक्टिकल, एक एक प्रैक्टिकल सात सात नंबर का, चौदह नंबर के प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल रिकॉर्ड पाँच नंबर का, one activity from any section तीन नंबर की, इन्वेस्टिगेटिव प्रोजेक्ट तीन नंबर का, वाइवा पाँच नंबर की, तीस नंबर का प्रैक्टिकल। ये एक्सपेरिमेंट की लिस्ट दे रखी है आपको, जिनमें से आप पहले सेक्शन में से छः एक्सपेरिमेंट दे रखे हैं, एक्टिविटीज़ दे रखी हैं छः, सेक्शन बी में भी दे रखे हैं छः एक्सपेरिमेंट, सॉरी नौ एक्सपेरिमेंट, और एक्टिविटी दे रखी हैं सात। इन्वेस्टिगेटिव प्रोजेक्ट सजेस्ट कर रखे हैं, इनमें से आप कोई चूज़ कर सकते हो जो आपकी, जो आपको अच्छा लगता हो। और ये इलेवन ट्वेल्थ की इवैल्यूएशन स्कीम है। Practical examination for visually impaired student of class eleven twelfth, जो बच्चे देख नहीं सकते, दिव्यांग बच्चे, उनके लिए भी यहाँ पर स्कीम दे रखी है। तो दिस इज़ द syllabus जो मुझे आपको एक्सप्लेन करना था और मैंने कर दिया। इसके अलावा डिलीटेड टॉपिक्स की एक अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं, अगर आप शेयर करो, रिक्वेस्ट करोगे तो। केमिस्ट्री का और बायोलॉजी का syllabus रेस्पेक्टिव teacher एक्सप्लेन कर देंगे आपको। मेरे हिसाब से अगर आपको कुछ और बात पूछनी है तो आप पूछ सकते हैं।
अंशिका राजपूत, आप लेती नहीं हो बेटा, बहुत दिन से देख के आ रही हो आप, मैं लूँगी लूँगी, आपका ही नुकसान हो रहा है, आपका ही टाइम वेस्ट हो रहा है। मेघा राय, हीरो, पूजा वर्मा, परी शर्मा, सर अब टर्म फर्स्ट टर्म नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, टर्म फर्स्ट term 2 नहीं होगा। Syllabus को देखकर तो ये पता चल रहा है कि अब टर्म फर्स्ट term 2 नहीं होगा। Syllabus को देखने से साफ पता चल रहा है कि टर्म फर्स्ट term 2 अब नहीं होंगे। ठीक है, तो कितने बच्चों को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। हरजोत सिंह, Subscription कैसे मिलेगा? आप जाइए Unacademy की वेबसाइट या ऐप पर, वहाँ से आप सेलेक्ट करिए अपनी Class, ATC10 code लगाओ, Subscription ले लो। तो भाई Syllabus आपका थोड़ा बहुत रिड्यूस हुआ है, physics का मैंने देखा है, physics की मैं नॉलेज है मुझे, और सब्जेक्ट का ज़्यादा रिड्यूस नहीं हुआ है या हुआ है वो टीचर बताएंगे। और अब आपके टर्म 1 term 2 नहीं होंगे। Physics में डेरिवेशन कुछ हटाए गए हैं, पोटेंशियोमीटर हटा दिया है, मीटर ब्रिज हटा दिया है, एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर का डेरिवेशन हटा दिया, YDSC का डेरिवेशन हटा दिया है, तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हट चुकी हैं। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हट चुकी हैं, डेरिवेशंस कम किए हैं और टेक्निकल पेपर को बढ़ाया गया है, लॉजिकल पेपर को बढ़ा दिया गया है, डेरिवेशन कम किए हैं, बात सच है। तो आपको CBSE का Syllabus कैसा लगा ये आप एक बार कमेंट करिए। CBSE की जो ये बात है इसको आप कमेंट करिए एक बार कि CBSE का केमिस्ट्री का Syllabus दिखा दो सर। चलिए केमिस्ट्री का भी दिखा देता हूँ, बच्चों की डिमांड हमेशा मानता हूँ मैं, हम बच्चों की सेवा करते हैं यहाँ पर। केमिस्ट्री का Syllabus देख लीजिए, हालांकि मुझे उसके बारे में ज़्यादा पता नहीं होगा। केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स भी देख लेते हैं एक बार। ये है मैथमेटिक्स Syllabus आपका, ये भी देख लो, मैथमेटिक्स का Syllabus देख लीजिए सारे बच्चे। न्यूमेरिकल ज़्यादा आएंगे अब, जहाँ तक मुझे लग रहा है Syllabus को देखते हुए न्यूमेरिकल का वेटेज बढ़ जाएगा बच्चों। So numerical will be more than ever. पहले जो न्यूमेरिकल आते थे उनके हिसाब से अब मुझे ऐसा लग रहा है कि अब जो है बच्चों न्यूमेरिकल की वेटेज बढ़ जाएगी, है ना, न्यूमेरिकल की वेटेज बढ़ेगी पहले से ज़्यादा, ये तो आपको मानना ही पड़ेगा। ओके, तो जो भी होगा पढ़ाई तो करनी है। ये मैथ्स का Syllabus है, तो शुरू में तो दे रखा है ऑब्जेक्टिव क्या है, ये देखिए। सेट एंड फंक्शन 23 नंबर का, अलजेब्रा 25 नंबर का, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री 12 नंबर का है, कैलकुलस 8 नंबर की है, स्टैटिक्स 12 नंबर की है, टोटल 80 नंबर का हो गया। और मैथ्स में एक अच्छा फ़ायदा है कि 20 नंबर आपका, हेलो करण, 20 नंबर आपका आ रहा है यहाँ पर इंटरनल असेसमेंट, तो 20 नंबर स्कूल के हाथ में है पूरे आपके। अगर आप चाहते हो कि आपके अच्छे नंबर आएँ तो आपको स्कूल में अच्छी परफॉर्मेंस दिखानी पड़ेगी आपको।
No chapter wise unit wise weightage, care to be taken to cover all the chapters. मतलब कोई टॉपिक वाइज या चैप्टर वाइज वेटेज नहीं है, सारे चैप्टर पढ़ने पड़ेंगे क्योंकि यूनिट वाइज दिया है इन्होंने। और आगे देखते हैं सेट एंड फंक्शन का syllabus है, 20 पीरियड दिए हैं इसको, relation and function, trigonometrical function. अब इसका syllabus मुझे मैथ्स तो पढ़ाता नहीं हूँ मैं, फॉर्मूले भी दे रखे हैं सारे, कौन कौन से फॉर्मूला पर बेस्ड क्वेश्चन करने, algebra, complex number, linear inequalities, permutation and combination, binomial theorem, ठीक है, sequence and series, coordinate geometry, straight line, conic section, introduction to three D geometry, calculus, limits and derivative, statistics, probability statistics और प्रोबेबिलिटी भी दी है। और ये एक पेपर का पूरा दिया है आपको। रिमेम्बरिंग बेस पर और अंडरस्टैंडिंग बेस पर आएगा पचपन परसेंट वेटेज। लो भाई, पास होने का जुगाड़ हो गया। रिमेम्बरिंग और जो अंडरस्टैंडिंग है, अप्लाइंग के पच्चीस परसेंट होगा, एनालाइजिंग सोलह नंबर का, ये बहुत अच्छा दिया है इन्होंने। मैथ्स के पेपर को अगर आप देखोगे तो मैथ्स के पेपर का ये दिया है, टाइपोलॉजी क्या है इसकी, है ना, ऐसे physics का दिया है, ऐसे ही केमिस्ट्री का दिया है। और ओवरऑल चॉइस नहीं होगी, थर्टी थ्री परसेंट इंटरनल चॉइस आपको मिलेगी, पीरियोडिक टेस्ट दस नंबर के और मैथमेटिकल एक्टिविटीज़ दस नंबर की, इंटरनल मार्क्स बीस नंबर आपके मैथ्स के हो चुके हैं। जिन जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया अब तक, एक बार लाइक कर दीजिए फटाफट। आपका syllabus मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ लगातार, कितनी देर हो गई मुझे मैं बता देता हूँ, चालीस मिनट हो गई हैं, चालीस मिनट से लगातार मैं आपका syllabus. और ये यहाँ पर मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन किया है, रिलेशन फंक्शन आठ नंबर, एल्जेब्रा दस नंबर, कैलकुलस पैंतीस number, vector and three D चौदह नंबर, लीनियर प्रोग्रामिंग पाँच नंबर, प्रोबेबिलिटी आठ नंबर, टोटल अस्सी नंबर, बीस नंबर का इंटरनल वेटेज यहाँ पर हो चुका है। और ये syllabus आपका आ चुका है अब यहाँ पर पूरे syllabus को डिफाइन करते हुए। तो ये देखिए, ये ट्वेल्थ का syllabus था, है पहले इलेवेंथ का syllabus दिया गया था। तो यार बहुत अच्छी तरह। अब बताओ कौन से सब्जेक्ट का syllabus एक्सप्लेन करूं मैं, बताइए कौन से सब्जेक्ट का syllabus एक्सप्लेन करवाना चाहते हैं। Unacademy ऐप पर जाकर मुझे फॉलो करिए, वहां से कम्युनिटी टैब से ये पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, चैप्टर वाइज डाल रहा हूं मैं। Unacademy ऐप पर जाइए, मुझे फॉलो करिए और वहां पर आपको चैप्टर वाइज वेटेज मिल जाएगा हर चीज़ का, और सारे पीडीएफ मैं आपको दे रहा हूँ। इसके बाद बच्चे कौन से चैप्टर को मैं करूँ, ये ट्वेल्थ का है, देखिए ट्वेल्थ में रिमेम्बरिंग और अंडरस्टैंडिंग पर पचपन परसेंट पेपर आएगा, अप्लाइंग पर पच्चीस परसेंट, एनालाइजिंग, इवेल्युएटिंग, क्रिएटिंग पर बीस परसेंट, टोटल सौ नंबर यहाँ हो जाएंगे, जिसमें इंटरनल भी बेस्ड हैं आपके। तो ये बहुत बढ़िया बात है, CBSE ने इस बार अंडरस्टैंडिंग पर ध्यान दिया है। No chapter wise weightage, suitable internal variation may be made for generating various templates keeping the overall weightage of different forms of question and typology. तो बायोलॉजी और केमिस्ट्री में टक्कर हो चुकी है, ज़्यादा बच्चे कौन से हैं, बायोलॉजी वाले बच्चे ज़्यादा हैं, केमिस्ट्री वाले बच्चे ज़्यादा हैं।
बायोलॉजी और केमिस्ट्री में टक्कर हो चुकी है तकड़े वाली। physics तो कर दिया मैंने, लैब मैनुअल भाई काफ़ी अच्छा इन्होंने डिटेल दिया है इस बार। और ये बुक जो प्रेस्क्राइब्ड हैं वो हैं एनसीईआरटी पब्लिकेशन की सारी बुक, कोई भी एग्जाम्पलर भी दी है, लैब मैनुअल दिया है, कोई भी आपको बाहर के राइटर की बुक को प्रेस्क्राइब नहीं किया है cbse ने। अब बताओ कौन सा सब्जेक्ट दिखाऊं मैं? बायो। चलो बायो को देखते हैं, बायो की डिमांड ज़्यादा हो रही है यहाँ पर। बायोलॉजी, बायोलॉजी वालों, अरे बायोलॉजी वालों एक लाइक तो बनता है यार, ठोक दो लाइक बायोलॉजी के लिए भाई फटाफट। Biology code number 44044, biology वाले बच्चे लाइक कर दीजिए एक बार। इलेवन ट्वेल्थ का syllabus है, ये है इलेवेंथ का syllabus. Diversity of living organisms 15 number, structural organisation plants and animals 10 number, cell structure and function 15 number, plant psychology physiology 12 number, human physiology 18 number, 17 number. तो यार एक बार अपना फेवरेट चैप्टर लिख दो, फेवरेट यूनिट कौन सी है आपकी। ये syllabus है और यहाँ पर सारे चैप्टर दे रखे हैं। देखो मुझे बायोलॉजी की कोई नॉलेज नहीं है तो मैं आपको दिखा देता हूँ, और ट्वेल्थ का भी दिखा दूंगा मैं आपको। तो बायोलॉजी में अगर आपको पता हो कौन कौन से डिलीट हुए हैं आप बता दीजिए। प्रैक्टिकल में एक एक्सपेरिमेंट पार्ट ए से आएगा 5 नंबर का, एक एक्सपेरिमेंट वन माइनर एक्सपेरिमेंट आएगा पार्ट ए से, side preparation part A experiment number 2 4 5, ठीक है। तो प्रैक्टिकल रिकॉर्ड और वाइवा वॉइस के 4 नंबर हैं, प्रोजेक्ट रिकॉर्ड और वाइवा वॉइस के 5 नंबर है, 30 नंबर का हो गया। ये सारे एक्सपेरिमेंट दे रखे हैं आपको, यहाँ से आप एक्सपेरिमेंट की लिस्ट निकाल सकते हो। बुक्स दे रखी हैं कौन कौन सी पढ़नी है। तो ये बहुत अच्छा किया cbse ने। प्रेस्क्राइब्ड बुक कौन सी है? Biology class 11 published by NCERT। कोई भी बाहर का पब्लिकेशन यहाँ पर अलाउड नहीं किया cbse ने, ये आप देख सकते हो। राम राम पुष्कर। केमिस्ट्री पर आ रहा हूँ मैं, एक मिनट रुक जाइए, केमिस्ट्री पर आने वाला हूँ। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि लाइक कर दो सारे बच्चे। केमिस्ट्री पर दिखा रहा हूँ आपको, ये देखो ट्वेल्थ का, ट्वेल्थ में रिप्रोडक्शन 16 नंबर का, जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन 20 नंबर का, बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर 12 नंबर का, बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन 12 नंबर, इकोलॉजी एनवायरनमेंट, ये तो इस तरह से सारा syllabus यहाँ पर केमिस्ट्री का भी दे रखा है। ये सारी पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा अपने Unacademy ऐप के, अगर आप जाओगे और मुझे फॉलो कर लोगे तो वहाँ पर आपको मेरा एक कम्युनिटी दिखता है जहाँ से आप पूरा syllabus देख सकते हो। ठीक है बच्चों, ये पीडीएफ आपको डाउनलोड करने के लिए वहाँ से मिल जाएंगी। अब आपको ये तो क्लियर हो गया होगा कि अब भाई टर्म 1 टर्म 2 नहीं होंगे, अब एक ही पेपर होगा 70 नंबर का। So it is the right time to take plus और आइकनिक Subscription. और बच्चों याद रखिएगा कि ATC10 code लगाकर आपको लेना है, because Unacademy is best. जो आपकी ऑनलाइन तैयारी में बेस्ट कोई हो सकता है that is Unacademy. किसी के चक... और साइक्लोट्रॉन भी हट गया है, साइक्लोट्रॉन भी कोर्स से हट गया है।
साइक्लोट्रॉन भी कोर्स से हटा दिया है, ठीक है। जो जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, ATC10 कोड लगाना है आपको, जिससे आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, 10% का डिस्काउंट और बहुत सारी चीज़ें मेरी तरफ से। तो साइक्लोट्रॉन भी हटा दिया गया है, पोटेंशियोमीटर हटा दिया गया है, मीटर ब्रिज हटा दिया गया है। ओके सर, केमिस्ट्री बता दीजिए class 12। केमिस्ट्री का तो बहुत ही ज़्यादा syllabus पहले से ही कम है, इस बार देख लेते हैं कितना है। ये केमिस्ट्री 4043 कोड है, ऑब्जेक्टिव दे रखे हैं इसके। ये इलेवेंथ का है। इलेवेंथ में some basic concept of chemistry 7 number, structure of atom 9 number, classification of element 6 number, chemical bonding and molecular structure 7 number, chemical thermodynamics 9 number, equilibrium 7 number, redox reaction 4 number, organic chemistry 11 number, hydrocarbons 10 number का। ये इलेवेंथ का हो गया। ये आपको दे रखा कितने पीरियड में पढ़ना है आपको, सारी चीज़ें स्कूल को फॉलो करनी है। प्रैक्टिकल में तीन, तीन घंटे में 30 नंबर, प्रैक्टिकल को 3 घंटे मिलेंगे, ध्यान रखिएगा। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस 8 नंबर, सॉल्ट एनालिसिस 8 number, content based experiment 6 number, project work 4 number, class record and viva 4 number, 30 number का practical. All chemistry lovers hit like, all chemistry lovers hit like. ये सारे दे रखे हैं। क्वालिटेटिव एनालिसिस में क्या क्या आएगा, प्रोजेक्ट दे रखे हैं, लिस्ट पूरी। ट्वेल्थ पे आ जाते हैं एक बार, ट्वेल्थ की केमिस्ट्री वो देख लेते हैं, एनसीईआरटी की बुक से पढ़ना है आपको। ये देखिए, सॉल्यूशन 7 नंबर का, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री 8 9 नंबर की है, केमिकल काइनेमेटिक्स 7 नंबर की है, डी एंड एफ ब्लॉक 7 नंबर के, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड 7 number, halo alkanes and halo arenes 6 number, alcohols phenols and ethers 6 number, aldehyde ketone carboxylic acid 8 number, amines 6 number, और भैया तुम्हारा बायोमोलिक्यूल 7 नंबर, टोटल 70 नंबर का पेपर हो गया। जय श्री श्याम, जय श्री श्याम। और ये आपको बता रखा है किस चैप्टर को कितने पीरियड देने हैं स्कूल को या आपको पढ़ने के लिए। प्रैक्टिकल की जहाँ तक बात है, वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस 8 नंबर का, सॉल्ट एनालिसिस 8 number, content based experiment 6 number, project work भी आपका 4 number, class record and viva 4 number, total 30 number का आपका प्रैक्टिकल यहाँ पर हो गया है। देख लीजिए पूरा, ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया सब कुछ। प्रैक्टिकल का वही सेम 30 नंबर का प्रैक्टिकल 3 घंटे आपको मिलेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। कुछ चीज़ें इसमें डिलीट हुई होंगी, वो रेस्पेक्टिव टीचर्स आपको बता देंगे। physics के डिलीटेड टॉपिक्स की वीडियो मैं बनाऊंगा आपके लिए सून। तो आई होप सारा syllabus आपको क्लियर हो चुका है और अब आपको पढ़ाई कर लेनी चाहिए ज़बरदस्त तरीके से। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, अब लापरवाही मत करो बच्चों, अब आपको पढ़ना शुरू कर देना चाहिए। केमिस्ट्री का चैप्टर 1 हट गया क्या भूमिका वर्मा? बताओ भाई केमिस्ट्री में क्या क्या हटाया बताओ, कौन कौन बच्चा बताएगा केमिस्ट्री में क्या हटाया, बायोलॉजी में क्या हटाया, बताइए मुझे।
केमिस्ट्री का किसको पता चला क्या क्या हटा दिया है? जे एस्पिरेंट सर आप क्या पढ़ाते हो? मैं physics पढ़ाता हूँ बेटा। भूमिका वर्मा, पहला चैप्टर हट गया केमिस्ट्री का, चैप्टर वन रिमूव्ड। सर बुक अभी तक नहीं मिली, बुक तो डाउनलोड कर लो यार एनसीईआरटी की। जे एस्पिरेंट बेटा एक्सप्लेन कर दिया मैंने, दोबारा वीडियो देख लेना। हेलो आदित्य ATC10। तो physics में भी काफ़ी टॉपिक हट गए हैं और केमिस्ट्री का चैप्टर वन हट चुका है। बायोलॉजी का मुझे पता नहीं क्योंकि बायोलॉजी का syllabus मुझे ज़्यादा पता नहीं। बायोलॉजी वाले बच्चे बता सकते हो बायोलॉजी में क्या क्या हटाया गया है?
क्योंकि बायोलॉजी का syllabus मुझे ज़्यादा पता नहीं। बायोलॉजी।
कुंजल राजपूत सर आपका physics का चैप्टर वन का वीडियो ही देख रहा दिख रही थी, क्या बात है। Mangla Ingal sir classification of element वाला चैप्टर हटा दिया है, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट हटा दिया है, क्या बात है। Okay Sahil Kashyap, J aspirant, Shyam Ladle entertainment, Bhumika Verma, जो चैप्टर नहीं हटाना था वो हटा दिया। चैप्टर वन हटाकर सही किया नहीं बताओ, बताओ चैप्टर वन को हटाकर सही किया गलत किया, ये कौन बच्चा बताएगा? और क्या आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक कर दिया और शेयर कर दिया? तो सभी बच्चे अब Subscription ले लीजिए, या तो प्लस या आइकॉनिक ATC10 code use करके, क्योंकि अब पढ़ाई करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। आई होप आपको मैंने सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। कौन कौन से टॉपिक डिलीट हुए हैं उसकी डिटेल वीडियो बनाऊंगा मैं आपके लिए। तब तक के लिए आप सबको नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।